Hello friends, welcome to my channel. आज मैं शेयर कर रही हूँ Manchurian Balls की रेसिपी। मंचूरियन के लिए मंचूरियन की बॉल्स आप किस तरीके से बना सकते हैं और इसे बनाकर आप एक हफ्ते तक फ्रिज में भी स्टोर कर सकते हैं। और जब आपका मन करे ग्रेवी वाला मंचूरियन बनाने का तो इसे आप इजीली बना सकते हैं। तो मैंने यहाँ पर ले ली एक छोटी सी बंद गोभी, एक गाजर और थोड़ी सी ले ली मैंने यहाँ पर ये बीन्स। इनको चॉपर में डालकर हम बिल्कुल बारीक बारीक चॉप कर लेंगे। आप चाहें तो ग्रेटर की हेल्प से इनको ग्रेट भी कर सकते हैं या फिर फाइनली चॉप कर सकते हैं नाइफ की हेल्प से। तो ये देखिए पत्ता गोभी मैंने चॉप कर ली, बिल्कुल बारीक मैंने इसको चॉप कर लिया है। इस तरीके से गाजर और बीन्स को भी मैंने यहाँ पर चॉप करके ले लिया। अब इन तीनों चीज़ों को हम डाल देंगे एक बड़े मिक्सिंग बोल में। पहले मैं इसमें डाल देती हूँ ये पत्ता गोभी। अगर आपके पास बीन्स नहीं है तो आप चाहें तो सिर्फ गाजर और पत्ता गोभी से भी इसको बना सकते हैं, और आपके पास अगर गाजर भी नहीं है तो सिर्फ पत्ता गोभी से भी इसको आप बना सकते हैं। तीनों ही चीज़ों को मैंने डाल दिया एक बोल में। अब इसमें ऐड कर देंगे टेस्ट के अकॉर्डिंग नमक। नमक डालकर नमक को अच्छे से वेजिटेबल्स में हम मिक्स कर लेंगे। अच्छे से मिक्स करने के बाद इन वेजिटेबल्स को हमें रखना है करीबन 15 से 20 मिनट के लिए, ताकि सारा ये पानी अपना ये रिलीज कर दें। इस तरीके से नमक लगाकर हम वेजिटेबल्स को रखते हैं तो वेजिटेबल्स अपना पानी रिलीज कर देती हैं। तो नमक मैंने इसमें अच्छे से मिक्स कर दिया। अब इसे हम ढक के रख देंगे करीबन 15 से 20 मिनट के लिए। उसके बाद इन वेजिटेबल्स को हम यूज़ करेंगे। करीबन 15 मिनट बाद ये देखिए वेजिटेबल्स ने मैं काफ़ी पानी रिलीज कर दिया, मैं आपको दिखाती हूँ। तो इसमें से थोड़ा सा ये मिक्सचर लेकर हम पानी इसका सारा कटोरी में निचोड़ते जाएंगे। इस तरीके से मैंने ये मिक्सचर हाथों में ले लिया, पानी में इसका निचोड़ दूंगी और इसको एक प्लेट में डालकर मैं रखती जाऊंगी। इस तरीके से सारी वेजिटेबल्स का पानी निचोड़ कर हम ले लेंगे। इस पानी को आप चाहें तो अगर आप ग्रेवी वाला मंचूरियन बना रहे हैं तो उसमें इसको आप बाद में यूज कर सकते हैं। तो वेजिटेबल्स का पानी मैंने निचोड़ दिया और वेजिटेबल्स को वापस से मैंने डाल दिया इस बोल में। इन वेजिटेबल्स का पानी निचोड़ने के बाद ये देखिए वेजिटेबल्स हमारी एकदम हल्की हो गई हैं। अब इसमें मॉइस्चर कंटेंट बहुत ही कम रह गया है। सारा पानी इसका निचोड़ दिया हमने जितना हम निचोड़ सकते थे। अब मैं इसमें ऐड करूंगी कुछ और चीज़ें, उसके बाद इसके हम मंचूरियन की बॉल्स बनाएंगे। तो मैं इसमें ऐड कर रही हूँ थोड़ी सी बारीक कटी हुई लहसुन और थोड़ी सी मैंने इसमें ऐड कर दी बारीक कटी हुई अदरक। मैंने यहाँ पर ले ली करीबन 5 से 6 कलियां लहसुन की और 1 इंच पीस ले लिया मैंने अदरक का। दोनों को ही मैंने फाइनली चॉप कर दिया। अब मैंने इसमें ऐड कर दिया थोड़ा सा काली मिर्च पाउडर, 2 बड़े चम्मच ऐड कर देंगे कॉर्नफ्लावर, 2 बड़े चम्मच ऐड कर देंगे इसमें मैदा। ज़्यादा कॉर्नफ्लावर या ज़्यादा मैदा हमें इसमें बिल्कुल भी ऐड नहीं करना है, उतना ही ऐड करना है जैसे ये इजीली बाइंड हो जाए। जितनी आप वेजिटेबल्स ले रहे हैं उसके अकॉर्डिंग इसमें आप कॉर्नफ्लावर और मैदा ऐड कर लें। अब इसको अच्छे से मिक्स करने के बाद इसका हम डो लगाकर तैयार कर लेंगे। मैंने यहाँ पर फाइनली चॉप की हुई लहसुन और अदरक ऐड की है, आप चाहें तो उनकी पेस्ट भी इसमें ऐड कर सकते हैं।
तो ये देखिए मिक्सचर ये मेरा तैयार हो गया। थोड़ा सा हाथों में लेकर इस तरीके से इसकी हम एक बॉल बना लेंगे। तो इसकी बॉल इजीली बन गई, इसका मतलब डो अच्छे से हमारा बाइंड हो गया है। अब इसमें से एक बॉल ये सबसे पहले जो हमने बनाई है इसको हम फ्राई करके चेक करेंगे, कहीं ये फट तो नहीं रही है। मीडियम हॉट ऑयल में इसको हम फ्राई करेंगे। शुरू में इसे आप टच ना करें, जब आपको लगे ये हल्की हल्की फ्राई हो गई है तभी इसे आप पलटें। तो ये देखिए बॉल मेरी अच्छे से फ्राई हो रही है और फट नहीं रही है। इसका मतलब जो हमने मिक्सचर बनाया है वो अच्छे से बाइंड हुआ है। जो हमने इसमें कॉर्नफ्लोर और मैदा ऐड किया है वो इनफ है। अब इस तरीके से बाकी और बॉल्स भी इसमें हम डाल देंगे और मीडियम हीट पे इसे हम फ्राई कर लेंगे ताकि अंदर से भी अच्छे से ये पक जाए और बाहर से भी हल्की हल्की ये क्रिस्प हो जाए। जो जो फ्राई होती जाएंगी उसे मैं निकालती जाऊंगी और हल्के हाथ से इसको आप हैंडल करें, नहीं तो ये फट भी सकती हैं। तो ये बॉल्स हमारी फ्राई हो गई तो मैं इसे निकाल देती हूँ। अगर आप चाहते हैं थोड़ा सा और डार्क कलर इसका आ जाए तो इसे आप कुछ देर के लिए और फ्राई कर लें। इस तरीके से सारी ही बॉल्स हम फ्राई करके ले लेंगे। जो जो फ्राई होती जा रही हैं उसे मैं निकालती जा रही हूँ। सारे ही डो से इस तरीके से ही मंचूरियन की बॉल्स हम बनाकर तैयार कर लेंगे। इन मंचूरियन की बॉल्स को आप चाहें तो ऐसे भी खा सकते हैं, खाने में ये टेस्टी लगती हैं। चाहे तो इसको आप ग्रेवी वाला मंचूरियन या फिर ड्राई ग्रेवी वाला मंचूरियन भी इससे आप बना सकते हैं। और इन बॉल्स को बनाकर आप चाहें तो फ्रिज में स्टोर कर सकते हैं, वन वीक तक ये बिल्कुल भी ख़राब नहीं होती हैं। तो इस तरीके से ये मंचूरियन की बॉल्स हमारी बनकर तैयार हो गई। आपको ये रेसिपी पसंद आई हो तो प्लीज़ लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर करें। तो चलिए मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए बाय।